Welcome our YouTube channel Gs with ashu. दोस्तों, बिहार एसआई मेंस के लिए आज सेट नंबर 16 लगाते हैं, जो marksman की सेट प्रैक्टिस से ली गई है। इसमें सारे प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण दिए गए हैं, जो आपके एग्जाम में आने की संभावना सबसे अधिक है। जो लोग सीडीपीओ, बीपीएससी पीटी या बिहार की किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वो लोग भी सेट लगा सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नांकित की स्थापना का क्रम बताइए। आपको क्रम में सजाना है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, पहले हुई थी स्थापना अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की, जिसकी स्थापना 1919 में की गई थी। इसके बाद हुई थी स्थापना अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की, जिसकी स्थापना 1945 में की गई थी। और इसके बाद हुई थी स्थापना अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की, जिसकी स्थापना दोस्तों 1946 में की गई थी। और इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम की स्थापना की गई थी 1956 में। इस प्रकार ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कितनी है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या है 15। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित में से कौन सा तटस्थीकृत राज्य है? तो दोस्तों दिए गए विकल्पों में से ऑस्ट्रिया जो कि तटस्थकृत राज्य है, ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, केंद्र सरकार द्वारा गठित पचौरी समिति का संबंध था। तो दोस्तों केंद्र सरकार द्वारा गठित पचौरी समिति का संबंध था सेतु समुद्रम परियोजना से, और इसका गठन किया गया था दोस्तों 30 जुलाई 2008 को। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी में, ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना दोस्तों 1945 में हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने का प्राथमिक उत्तरदायित्व किसका है?
तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने का प्राथमिक उत्तरदायित्व है सुरक्षा परिषद का। अगला प्रश्न देखते हैं, तटस्थता के नियमों को संहिताबद्ध किया गया था। तो दोस्तों, तटस्थता के नियमों को 16 अप्रैल 1856 के पेरिस घोषणा तथा वर्ष 1907 के द्वितीय हेग सम्मेलन में संहिताबद्ध किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश। तो दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश महासभा और सुरक्षा परिषद के द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। एक तरफ दिया गया दोस्तों घटना का नाम और एक तरफ दिया गया दोस्तों वर्ष का नाम। चलिए दोस्तों सुमेलित करते हैं। तो दोस्तों ए का मिलान हो जाएगा दो से, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। बी का मिलान हो जाएगा दोस्तों एक से, मानव पर्यावरण का संरक्षण और सुधार 1972 में किया गया था। सी का मिलान हो जाएगा दोस्तों दो से, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन 2002 में किया गया था। और डी का मिलान हो जाएगा दोस्तों तीन से, क्योटो नवाचार उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था। इस प्रकार ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, कोई राज्य केवल मान्यता से ही अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति और बनता है, यह कहना है। तो दोस्तों कोई राज्य केवल मान्यता से ही अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति है और बनता है, यह कहना है दोस्तों निर्माणात्मक सिद्धांत का। ऑप्शन बी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय दंड न्यायालय का स्थान है। तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय दंड न्यायालय का स्थान है हेग, नीदरलैंड में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक आर्थिक और सामाजिक परिषद का कार्य नहीं है?
तो दोस्तों आर्थिक और सामाजिक परिषद का कार्य नहीं है, वह है ऑप्शन सी, विशिष्ट अभिकरणों के कृत्यों का अधीक्षण और नियंत्रण। अगला प्रश्न देखते हैं, रवांडा के अंतर्राष्ट्रीय दंड अधिकरण का गठन हुआ है। तो दोस्तों रवांडा के अंतर्राष्ट्रीय दंड अधिकरण का गठन हुआ है महासभा के संकल्प पर। अगला प्रश्न देखते हैं, मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा 1948 को अंगीकृत किया गया था। तो दोस्तों मानवाधिकारों की सार्वभौम घोषणा 1948 को अंगीकृत किया गया था महासभा के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों के न्यायाधीशों की पदावधि कितनी होती है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों की पदावधि होती है 9 वर्ष। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नांकित संगठनों में से कौन सा बच्चों के कल्याण से सीधे संबंधित है? तो दोस्तों बच्चों के कल्याण से सीधे संबंधित है वह संगठन है दोस्तों यूनिसेफ। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का सदस्य था? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का सदस्य था doctor Narendra Singh. Option B हो जाएगा सही। डॉक्टर नागेंद्र सिंह अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के सदस्य थे, वे अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र का प्रथम महासचिव कौन था? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र का प्रथम महासचिव था त्रिगवेली। अगला प्रश्न देखते हैं, संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अंतर्गत मानवाधिकार के प्रणयन के लिए आयोग गठन करने की शक्ति निम्नलिखित में से किसको है? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र चार्टर के अंतर्गत मानवाधिकार के प्रणयन के लिए आयोग गठन करने की शक्ति है आर्थिक और सामाजिक परिषद को। अगला प्रश्न देखते हैं, मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन किस वर्ष में आयोजित किया गया था?
तो दोस्तों, मानव पर्यावरण पर स्टॉकहोम सम्मेलन वर्ष 1972 में आयोजित किया गया था। अगला प्रश्न देखते हैं, माइक्रो कंप्यूटर क्या नहीं कर सकता है? तो दोस्तों, माइक्रो कंप्यूटर नहीं कर सकता है वह कार्य है यह करना जो उसे करने को न कहा गया हो। अगला प्रश्न देखते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव यदि रोका ना गया तो अगले। तो दोस्तों, ग्रीन हाउस प्रभाव यदि रोका ना गया तो अगले पृथ्वी के समुद्र स्तर और तापमान दोनों में वृद्धि होगी। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो दोस्तों, जो कथन सत्य है वह है ऑप्शन डी, एड्स एचआईवी के कारण होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, कथन ए दिया गया है दोस्तों, डीडीटी का प्रयोग प्रभावी जीवनाशक होते हुए भी पश्चिमी देशों में रोक दिया गया है। कारण है डीडीटी में पर्याप्त समय तक वातावरण में अस्थायी रहने की प्रवृत्ति है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, शराब में मुख्यतः रहता है। तो दोस्तों, शराब में मुख्यतः रहता है एथिल अल्कोहल। अगला प्रश्न देखते हैं, जैनिको प्रौद्योगिकी है। तो दोस्तों, जैनिको प्रौद्योगिकी है खाद्य फसलों की प्रजाति को विकसित करने का तरीका। अगला प्रश्न देखते हैं, बिजली के कारीगर हाथ में रबर के दस्ताने पहनते हैं क्योंकि। तो दोस्तों, बिजली के कारीगर हाथ में रबर के दस्ताने पहनते हैं क्योंकि रबर विद्युत का कुचालक है। अगला प्रश्न देखते हैं, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों, टेलीविज़न का आविष्कार किया था जे एल बेयर्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस मुख्यतः होती है।
तो दोस्तों द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस मुख्यतः होती है मीथेन गैस। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से कौन सा मौलिक कण नहीं है? तो दोस्तों जो मौलिक कण नहीं है वह है वह है दोस्तों फोटोन, जबकि इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन यह तीनों मौलिक कण हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, कथन ए दिया गया है दोस्तों, ऊनी वस्त्र हमें गर्म रखते हैं। कारण आर दिया गया है दोस्तों, ऊनी रेशे एक विशेष प्रकार के प्रोटीन के बने होते हैं जो ऊष्मा के कुचालक होते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, बायोटेक पार्क अवस्थित है। तो दोस्तों बायोटेक पार्क अवस्थित है लखनऊ में। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, कथन ए दिया गया दोस्तों, एलपीजी एक प्रदूषण मुक्त वाहन ईंधन है। कारण आर दिया है, सीएनजी ईंधन चालित बसों को चलाना भारत के मेट्रोपॉलिटन नगरों के लिए संस्तुत है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए गलत है परंतु आर सही है। एलपीजी एक घरेलू ईंधन है जो भोजन बनाने के काम में आता है और सीएनजी एक वाहन ईंधन है जो प्रदूषित महानगरों के लिए संस्तुत किया गया है। अगला प्रश्न देखते हैं, हेवी वाटर में तो दोस्तों हेवी वाटर में हाइड्रोजन के स्थान पर ड्यूटेरियम होता है। ऑप्शन सी हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, घरेलू डिटर्जेंट में प्रयोग होने वाले उस तत्व का नाम बताइए जो नदी और झीलों के प्रदूषण के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी पाया गया है। तो दोस्तों वह तत्व का नाम है फास्फोरस। फास्फोरस नदी एवं झीलों के प्रदूषण के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है। फास्फोरस की उपस्थिति के कारण शैवाल के विकास को शैवाल पुष्प कहते हैं।
अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन नत्रजनी जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग नहीं होता है? तो दोस्तों नत्रजनी जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग नहीं होता है नाइट्रोलिन का, जबकि एजोला, अल्फा अल्फा, नीलहरित शैवाल का प्रयोग जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, जब कोई वस्तु पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाए तो, तो दोस्तों जब कोई वस्तु पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाई जाए तो उसका भार घटता है। अगला प्रश्न देखते हैं, फाइबर ऑप्टिक्स जिस सिद्धांत पर आधारित है वह है। तो दोस्तों फाइबर ऑप्टिक्स जिस सिद्धांत पर आधारित है वह है संपूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। अगला प्रश्न देखते हैं, एक व्यक्ति जिसका ब्लड ग्रुप पता नहीं है दुर्घटनाग्रस्त होता है और उसे तुरंत खून चढ़ाने की आवश्यकता है, निम्नांकित में से कौन सा ब्लड ग्रुप जो अस्पताल में आसानी से उपलब्ध है खून चढ़ाने हेतु सुरक्षित होगा? तो दोस्तों वह ब्लड ग्रुप होगा ओ और आर एच माइनस। अगला प्रश्न देखते हैं, यूनिक्स, डॉस, विंडोज उदाहरण है। तो दोस्तों यूनिक्स, डॉस, विंडोज उदाहरण है कार्यकारी प्रोग्राम के। अगला प्रश्न देखते हैं, घोषित राम जहां बुद्ध कुछ समय के लिए रुके थे वह स्थान कहाँ स्थित था? तो दोस्तों वह स्थान स्थित था कौशाम्बी में। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न गुप्त शासकों में से कौन सर्वप्रथम महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला था? तो दोस्तों सर्वप्रथम महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला था चंद्रगुप्त प्रथम। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक संवाद कौमुदी मिरातुल अखबार एवं वेदांत कॉलेज से संबंधित था? तो दोस्तों संवाद कौमुदी मिरातुल अखबार एवं वेदांत कॉलेज से संबंधित था राजा राममोहन राय। अगला प्रश्न देखते हैं, सांस्कृतिक विलंबना का अर्थ क्या है?
तो दोस्तों, सांस्कृतिक विडंबना का अर्थ है जब अभौतिक संस्कृति भौतिक संस्कृति के पीछे छूट जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक मंदिर भारत में प्राप्त डाट पत्थर मेहराब का प्राचीनतम उदाहरण प्रस्तुत करता है? तो दोस्तों, वह मंदिर है भीतर गांव का मंदिर, जो कि उत्तर प्रदेश के कानपुर जनपद में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, शिक्षा पर सबसे प्राचीन रचना कौन सी है? तो दोस्तों, शिक्षा पर सबसे प्राचीन रचना है प्रतिशाख सूत्र। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस एक रूप में निर्ग्रंथों का साधारणतः जाना जाता है? तो दोस्तों, निर्ग्रंथों का साधारणतः जाना जाता है जैन के रूप में। अगला प्रश्न देखते हैं, रजमनामा फारसी अनुवाद है। तो दोस्तों, रजमनामा फारसी अनुवाद है महाभारत का। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन एक प्रथम भक्तिकालीन संत थे जिन्होंने अपने संदेश के प्रचार हिंदी का प्रयोग किया था? तो दोस्तों, स्वामी रामानंद प्रथम वैष्णव संत थे जिन्होंने हिंदी भाषा के माध्यम से अपने विचारों को जनता तक पहुंचाया था। अगला प्रश्न देखते हैं, दिल्ली में हौज खास का निर्माण कराया था। तो दोस्तों, दिल्ली में हौज खास का निर्माण कराया था अलाउद्दीन खिलजी ने। अगला प्रश्न देखते हैं, मुगल सम्राट अकबर के समय में कितने सूबे थे? तो दोस्तों, मुगल सम्राट अकबर के समय पंद्रह सूबे थे। अगला प्रश्न देखते हैं, नगीना मस्जिद किस किले में स्थित है? तो दोस्तों, नगीना मस्जिद आगरा के किले में स्थित है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक रत्न खान का रचयिता है?
तो दोस्तों रत्न खान का रचयिता है मल्लुक दास। अगला प्रश्न देखते हैं, संगीत यंत्र तबला का आविष्कारक निम्न में से किस एक ने किया था? तो दोस्तों तबला का आविष्कार किया था अमीर खुसरो ने। अगला प्रश्न देखते हैं, संगम साहित्य की भाषा क्या थी? तो दोस्तों संगम साहित्य की भाषा थी तमिल। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक मिलती है। तो दोस्तों भारतीय संविधान के निर्माताओं के मन तथा आदर्शों की झलक मिलती है प्रस्तावना में। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इनमें से कौन राजकीय भाषा नहीं है? तो दोस्तों जो राजकीय भाषा नहीं है वह है राजस्थानी, जबकि कश्मीरी, संस्कृत तथा मैथिली ये तीनों भाषा राजकीय भाषा हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से ब्रिटिश संविधान की किस विशेषताओं को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है? तो दोस्तों ब्रिटिश संविधान की विशेषताओं को भारतीय संविधान में शामिल किया गया है वह है संसदीय पद्धति की सरकार, विधि का शासन, विधि निर्माण प्रक्रिया। ऑप्शन डी हो जाएगा सही, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, समान नागरिक संहिता किस राज्य में लागू है? तो दोस्तों समान नागरिक संहिता गोवा राज्य में लागू है। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति में किसकी सलाह लेता है? तो दोस्तों राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति में प्रधानमंत्री की सलाह लेता है। अनुच्छेद 155 के अनुसार राष्ट्रपति राज्यपाल की नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, अवित्तीय विधेयक को राष्ट्रपति कितनी बार लौटा सकता है? तो दोस्तों अवित्तीय विधेयक को राष्ट्रपति एक बार लौटा सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं, राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? तो दोस्तों राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा 12 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति लोकसभा में किस समुदाय के बीच से दो लोगों को मनोनीत करता है?
तो दोस्तों, राष्ट्रपति लोकसभा में एंग्लो इंडियन समुदाय के बीच से दो लोगों को मनोनीत करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस अधिकारी की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। भारत के मुख्य न्यायाधीश, संघ लोक सेवा के अध्यक्ष तथा राज्यों के राज्यपाल, यह तीनों की नियुक्ति प्रधानमंत्री की राय पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, इनमें से कौन सी शक्ति राष्ट्रपति को है लेकिन किसी राज्य के राज्यपाल को नहीं है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक, दो और चार। मृत्यु सजा की माफी, राजनयिक शक्ति तथा आपातकाल की घोषणा, यह तीनों अधिकार दोस्तों राष्ट्रपति को है लेकिन किसी राज्य के राज्यपाल को नहीं है। अगला प्रश्न देखते हैं, संविधान में कितने किस्म की इमरजेंसियों की शाखाएं मौजूद हैं? तो दोस्तों, संविधान में तीन किस्म की इमरजेंसियों की शाखाएं मौजूद हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति राज्यों में निम्नलिखित के तहत राष्ट्रपति शासन आरोपित करता है। तो दोस्तों, राष्ट्रपति राज्यों में अनुच्छेद 356 के एक के तहत राष्ट्रपति शासन आरोपित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आपातकाल राष्ट्रपति द्वारा स्वयं ही घोषित किया जा सकता है? तो दोस्तों, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की संस्तुति के आधार पर ही अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360 के अंतर्गत आपातकाल लगा सकता है। अगला प्रश्न देखते हैं, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है कि वह राज्य संचालित होता है।
तो दोस्तों, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन का तात्पर्य है वह राज्य संचालित होता है राज्य के राज्यपाल के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय राष्ट्रपति के आर नारायण कौन से राष्ट्रपति हुए थे? तो दोस्तों, भारतीय राष्ट्रपति के आर नारायण ग्यारहवां राष्ट्रपति हुए थे। अगला प्रश्न देखते हैं, राष्ट्रपति स्वरूप की सरकार का निष्पादन निम्नलिखित में से किस देश में सर्वप्रथम है? तो दोस्तों, राष्ट्रपति स्वरूप की सरकार का निष्पादन संयुक्त राज्य अमेरिका देश में सर्वप्रथम है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारत के राष्ट्रपति को पद से कौन हटा सकता है? तो दोस्तों, भारत के राष्ट्रपति को पद से हटा सकता है संसद। अगला प्रश्न देखते हैं, जब राष्ट्रपति को अपने पद से इस्तीफा देना हो तो वह त्याग पत्र किसे संबोधित कर प्रेषित करता है? तो दोस्तों, यह संबोधित करता है उपराष्ट्रपति को। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रधानमंत्री कैसे बनाया जाता है? तो दोस्तों, प्रधानमंत्री बनाया जाता है नियुक्ति के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, वह निर्वाचक मंडल जो उपराष्ट्रपति का चुनाव करता है। तो दोस्तों, उपराष्ट्रपति का चुनाव करता है लोकसभा और राज्यसभा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे सफ़ेद हाथियों का देश कहते हैं? तो दोस्तों, सफ़ेद हाथियों का देश कहते हैं थाईलैंड को। अगला प्रश्न देखते हैं, जापान को land of the rising sun क्यों कहा जाता है? तो दोस्तों, जापान को land of the rising sun कहा जाता है क्योंकि जापान विश्व में ऐसा देश है जो पूर्व में सबसे अंतिम छोर पर है, अंततः वहाँ सूर्योदय सबसे पहले होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, पर्वतों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों, पर्वतों के अध्ययन को कहते हैं ओरोलॉजी। अगला प्रश्न देखते हैं, मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाने जाने वाला देश कौन सा है?
तो दोस्तों मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाने वाला देश है नॉर्वे देश। अगला प्रश्न देखते हैं, ज्वालामुखी पर्वतमाला सामान्यतः कहाँ पाई जाती है? तो दोस्तों ज्वालामुखी पर्वतमाला सामान्यतः पाई जाती है प्रशांत महासागर में। अगला प्रश्न देखते हैं, इंडोनेशिया के उस विनाशकारी ज्वालामुखी का क्या नाम है जिसे मई 2016 में फिर से विस्फोट हुआ था? तो दोस्तों इंडोनेशिया के उस विनाशकारी ज्वालामुखी का नाम है माउंट सिंगाबुंग। ऑप्शन ए हो जाएगा सही। अगला प्रश्न देखते हैं, सुनामी नाम किसे दिया गया है? तो दोस्तों सुनामी नाम दिया गया है समुद्र के नीचे की तरंगे को। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों पृथ्वी तल के नीचे के पिघले हुए पत्थर को कहा जाता है मैग्मा। अगला प्रश्न देखते हैं, पृथ्वी की परत के भीतर की हलचल का अध्ययन किसके द्वारा किया जाता है? तो दोस्तों पृथ्वी की परत के भीतर की हलचल का अध्ययन किया जाता है भूविज्ञान के द्वारा। अगला प्रश्न देखते हैं, मृदा का लवणीकरण किस कारण होता है? तो दोस्तों मृदा का लवणीकरण होता है अधिक सिंचाई के कारण। अगला प्रश्न देखते हैं, एजोला डैश के लिए मृदा उर्वरता को बढ़ाता है। तो दोस्तों एजोला चावल की खेती के लिए मृदा उर्वरता को बढ़ाता है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, समुद्र की एक चौड़ी उपखाड़ी जो आकार में अवतल हो क्या कहलाती है? तो दोस्तों समुद्र की एक चौड़ी उपखाड़ी जो आकार में अवतल हो यह कहलाती है खाड़ी। अगला प्रश्न देखते हैं, उन भू आकृतियों को क्या कहते हैं जो पृथ्वी में विभ्रंश के कारण बनती है तथा जिनके कारण एक सतह दूसरी सतह से नीचे चली जाती है? तो दोस्तों वह भू आकृति को कहते हैं विभ्रंश घाटी।
अगला प्रश्न देखते हैं, तटों से हल्के समुद्र अभिमुखी ढलान को क्या कहते हैं? तो दोस्तों तटों से हल्के समुद्र अभिमुखी ढलान को कहते हैं महाद्वीपीय कगार। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी आग्नेय शैल नहीं है? तो दोस्तों जो आग्नेय शैल नहीं है वह है डोलामाइट, जबकि ग्रेनाइट, बेसाल्ट तथा ग्रेबो यह तीनों आग्नेय शैल हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, आपस में जुड़े द्वीप समूह को क्या कहते हैं? तो दोस्तों आपस में जुड़े द्वीप समूह को कहते हैं आर्किपिलागो। अगला प्रश्न देखते हैं, तरंग कटाव से बनने वाली भूमि को क्या कहते हैं? तो दोस्तों तरंग कटाव से बनने वाली भूमि को कहते हैं गुफा। अगला प्रश्न देखते हैं, मुख्य समुद्र से संकीर्ण पट्टी द्वारा आंशिक रूप से या पूरी तरह अलग किए गए समुद्री जल के विस्तार को क्या कहते हैं? तो दोस्तों मुख्य रूप से संकीर्ण पट्टी द्वारा आंशिक रूप से या पूरी तरह अलग किए गए समुद्र जल के विस्तार को कहते हैं लेगुन। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जल निकास प्रतिमान जिसमें सहायक नदियां लंबवत मिले वह क्या कहलाता है? तो दोस्तों वह कहलाता है जाली। अगला और अंतिम प्रश्न देखते हैं दोस्तों, नदी की तरुणावस्था में कौन सी प्रक्रिया होती है? तो दोस्तों नदी की तरुणावस्था में जो प्रक्रिया होती है वह है घाटी को गहरा करना। Thank you.